हेलो फ्रेंड्स, मैं हरिन प्रताप सिंह आप सभी लोगों का अपने इस एजुकेशनल चैनल पर स्वागत करता हूं। स्टूडेंट्स, आज हम लोग इस वीडियो में इकोनॉमिक्स के अंतर्गत पढ़ेंगे औसत लागत का सीमांत लागत से संबंध, अर्थात एमसी का एसी से, से संबंध, तथा फिर हम पढ़ेंगे कि सीमांत लागत का औसत परिवर्तनशील लागत लागत से संबंध, अर्थात एमसी का एवीसी से संबंध क्या होता है। क्योंकि ये चैप्टर जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आगे भी जो आप जब आप अपने एकेडमिक एग्ज़ाम को पास करके जब किसी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में बैठेंगे तो निश्चित रूप से इसमें से प्रश्न पूछे जाते हैं, इसलिए इसका कॉन्सेप्ट क्लियर होना बहुत ज़रूरी है। तो आइए स्टूडेंट्स, हम लोग बिना समय गवाए शुरू करते हैं। तो आइए सबसे पहले समझते हैं औसत लागत एवं सीमांत लागत में संबंध, अर्थात एसी का एमसी से क्या संबंध है, एवरेज कास्ट का मार्जिनल कास्ट से क्या संबंध है। देखिए, हम इसे इस तरह व्यक्त कर सकते हैं। इसमें दोनों की गणना उत्पादन की कुछ कुल लागत द्वारा की जाती है। दोनों की गणना किसके द्वारा की जाती है? उत्पादन की कुल लागत के द्वारा की जाती है, अर्थात औसत लागत की भी गणना उत्पादन की कुल लागत द्वारा की जाती है और सीमांत लागत की भी गणना उत्पादन के कुल लागत द्वारा की जाती है, जैसा कि नीचे आपको दिया गया है। यहाँ पर लिखा है औसत लागत बराबर कुल लागत बटे कुल उत्पादन। औसत लागत बराबर कुल औसत लागत बराबर कुल लागत बटे कुल उत्पादन। और सीमांत लागत किसे कहते हैं? सीमांत लागत मतलब कुल लागत में परिवर्तन, टोटल लागत आया उसमें कितना परिवर्तन हुआ और बटे कुल उत्पादन में परिवर्तन, अर्थात जो कुल उत्पादन था उसमें कितना परिवर्तन हुआ। जैसा कि जिस आप जानते हैं कि जिस भी शब्द में सीमांत लग गया तो उसका मतलब होता है कि अंतिम इकाई का जो प्रभाव होता है, अंतिम इकाई का जो प्रभाव होता है उसी को मेजर किया जाता है। तो औसत लागत बराबर कुल कुल लागत बटे कुल उत्पादन और सीमांत लागत बराबर कुल लागत में परिवर्तन बटे कुल उत्पादन में परिवर्तन। अब आइए और क्या संबंध है और कौन सी बातें हैं एमसी और एमसी के बारे में इस फिगर से समझते हैं, क्योंकि ये फिगर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इससे रिलेटेड आप जब भी देखेंगे कि पीजीटी इकोनॉमिक्स का एग्जाम हो रहा है तो उससे रिलेटेड प्रश्न जरूर पूछे जाते हैं। अब जरा इस फिगर को ध्यान से देखिए। <clears throat> देखिए, ओ एक्स ओ एक्स एक्सिस पर उत्पादन को दर्शाया गया है और ओ आई एक्सिस पर लागत को दर्शाया गया है। ये देखिए, ये जो है एमसी रेखा है, मार्जिनल कॉस्ट, सीमांत लागत, और ये देखिए AC AC curve AC curve है एवरेज कॉस्ट अर्थात औसत लागत। अब जरा आइए इसको, इनको ध्यान से देखते हैं।
देखिए यहाँ पर क्या है कि आरंभ में जब एसी गिरता है, देखिए एसी गिर रहा है ना, आरंभ में एसी गिर रहा है यहाँ से, ठीक, तब एमसी वक्र एक सीमा तक गिरता है। तो एसी गिरता है तो एमसी भी गिरता है, लेकिन एमसी जो एक सीमा तक ही गिरता है, कहाँ तक गिर रहा है, यहाँ तक, के तक गिर रहा है। किंतु एक अवस्था के बाद एमसी वक्र बढ़ना आरंभ हो जाता है, एक सीमा तक ही एमसी गिरता है, देखिए यहाँ तक गिर रहा है, उसके बाद क्या होगा, ये बढ़ना प्रारंभ कर दे रहा है और बढ़ता जा रहा है। यद्यपि एसी वक्र गिरता रहता है, <clears throat> देखिए दोनों गिरते हैं, एसी भी गिरते हैं और एमसी भी गिरता है आरंभ में, लेकिन एमसी एक सीमा तक गिरता है जैसे के तक है, उसके बाद ये बढ़ने लगता है, जबकि एसी गिरता ही रहता है। इस प्रकार एमसी सदैव घटती औसत लागत की दशा में औसत लागत से कम होती है। अब इस बात को ध्यान रखिएगा, ये निष्कर्ष निकलता है कि एमसी सदैव घटती औसत लागत की दशा में औसत लागत से कम होती है, ये इसका निष्कर्ष निकल रहा है। क्यों? क्योंकि एसी भी गिर रही है और एमसी भी गिर रही है, लेकिन एमसी एक सीमा तक गिरती है, उसके बाद उठना प्रारंभ कर देती है, जबकि एसी गिरती ही जाती है। तो हम इस निष्कर्ष पर पहुँच सकते हैं कि एमसी सदैव घटती औसत लागत की दशा में औसत लागत से कम होती है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है इसके बारे में? तो इसी बात है कि जब एसी न्यूनतम होती है, एसी कहाँ पर न्यूनतम, एसी यहाँ पर न्यूनतम है, जब एसी न्यूनतम होता है तब एमसी वक्र एसी, एसी वक्र को नीचे से काटता है। देखिए यहाँ पर एसी न्यूनतम है तो एसी वक्र को एमसी कहाँ से काट रहा है, नीचे से काट रहा है। तो हम यही बता रहे हैं कि जब एसी न्यूनतम होता है तब एमसी वक्र एसी वक्र को नीचे से काटता है, अर्थात इसका मतलब क्या हुआ कि न्यूनतम औसत लागत सीमांत लागत के बराबर होती है। क्या हुआ, न्यूनतम औसत लागत, देखिए यहाँ ये सबसे न्यूनतम स्तर पर है, सबसे न्यूनतम औसत लागत सीमांत लागत के बराबर है। अब यहाँ पर यहाँ पर जो न्यूनतम, यहाँ एसी अपने न्यूनतम स्तर पहुंची है, तो अब यहीं पे एमसी भी काट रही है, तो इसका मतलब ये न्यूनतम औसत लागत है, और जब ये यहाँ इसको काट रहा है एमसी तो इसका मतलब ये सीमांत लागत के बराबर है। तो ये निष्कर्ष निकला कि न्यूनतम औसत लागत सीमांत लागत के बराबर होती है। अब चौथा पॉइंट इसके बारे में क्या है, चौथा पॉइंट है कि जब एसी बढ़ता है, अब देखिए यहाँ से न्यूनतम स्तर ही है, अब इसके बाद बढ़ना प्रारंभ किया, जब एसी बढ़ता है तो एमसी वक्र एसी से ऊपर होता है। अब देखिए यहाँ पर एसी बढ़ने लगा तो यहाँ पर एमसी क्या है, एसी से ऊपर है, ठीक है। जब एसी बढ़ता है तो एमसी वक्र एसी से ऊपर होता है एवं साथ ही साथ ही साथ एसी वक्र से तीव्र गति से बढ़ता है। ये जितना बड़ा है उससे तीव्र गति से एमसी बढ़ा है। चौथा पॉइंट ये आपको याद रखना है, जब एसी बढ़ता है जब एसी बढ़ता है, देखिए यहाँ अपने न्यूनतम स्तर से बढ़ा है, तब एमसी वक्र एसी के ऊपर होता है। एमसी वक्र जो है ये एमसी है, एमसी वक्र किसके ऊपर है, एसी के ऊपर है, और साथ ही साथ एसी वक्र से तीव्र गति से बढ़ता है, जिस जितनी गति से ऊपर उठ रहा है उससे तीव्र गति से एमसी ऊपर उठता है। तो ये चार बातें, ये तीन बातें, तो इस फिगर के द्वारा तीन पॉइंट निकल कर सामने आए हैं। पहला क्या है, पहला क्या है, पहला है कि एमसी सदैव घटती औसत लागत की दशा में सीमांत लागत से कम होती है। देखिए यहाँ पर है ना, एसी भी घट रही है और एमसी भी घट रही है, तो एसी से एमसी क्या है, नीचे है। तो मैंने वही कहा कि एमसी सदैव घटती औसत लागत की दशा में औसत लागत से कम होती है, पहली बात। दूसरी बात हमने क्या बताया कि न्यूनतम औसत लागत सीमांत लागत के बराबर होती है। अब देखिए यहाँ पर ये जो पॉइंट, ये, ये पॉइंट ए है, यहाँ पर एसी जो है न्यूनतम है और इसी एसी पर जो एमसी है उसको नीचे से काट रहा है, इसका मतलब इस पॉइंट पर एमसी और एसी दोनों बराबर है, अर्थात न्यूनतम औसत लागत सीमांत लागत के बराबर होती है। नेक्स्ट पॉइंट मैंने क्या बताया कि जब एसी बढ़ता है तो एमसी वक्र एसी से ऊपर होता है। देखिए यहाँ पर जब एसी, यहाँ न्यूनतम पॉइंट के बाद जब एसी बढ़ा है तो एमसी क्या, एमसी वक्र क्या होता है, एमसी एसी से ऊपर होता है एवं साथ ही साथ एसी वक्र से तीव्र गति से बढ़ता है। और यहाँ, यहाँ देखिए जितनी गति से ये बढ़ा है उससे तेज गति से एमसी बढ़ा है। तो अब ये क्या संबंध होता है एमसी और एसी में क्या संबंध होता है, आशा करता हूँ कि आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। अब एग्जाम इससे रिलेटेड प्रश्न पूछेगा तो आप कदापि गलती नहीं करेंगे। अब आइए समझते हैं एमसी का एवीसी से संबंध। एवीसी का मतलब एवरेज वेरिएबल कास्ट, मतलब औसत परिवर्तनशील लागत, ठीक है। एमसी का एवीसी से क्या संबंध है, देखिए यहाँ पर ये एसी वक्र है, ये एवीसी है औसत परिवर्तनशील लागत, और ये एमसी है। तो एमसी वक्र का एवीसी के साथ भी वही संबंध होता है जो एसी वक्र के साथ होता है। ध्यान सुनिएगा, एमसी वक्र का संबंध एसी के साथ जो एवीसी के साथ भी वही होता है जो एसी के साथ होता है। या दूसरे शब्दों में हम यह कह सकते हैं कि एमसी वक्र एवीसी वक्र को उसके न्यूनतम बिंदु के पर काटता है। इसमें एमसी वक्र जो है एवीसी को कहाँ काट रहा है, एवीसी को उसके न्यूनतम बिंदु के पर काटता है। लेकिन यहाँ पर एक बात ध्यान देने लायक है कि एमसी वक्र, एमसी वक्र जो है एवीसी वक्र के न्यूनतम बिंदु के में, के में से एसी वक्र के न्यूनतम बिंदु पी से पहले गुजरता है। ध्यान दीजिएगा, एसी वक्र का न्यूनतम बिंदु पी है और एवीसी वक्र का न्यूनतम बिंदु के है। तो यहाँ पर एक बात ध्यान देने लायक है कि एमसी वक्र एवीसी वक्र के न्यूनतम बिंदु के तथा एसी वक्र के न्यूनतम बिंदु P से पहले गुजरता है। अर्थात एसी वक्र जो न्यूनतम बिंदु आ रहा है और एबीसी का एबीसी का जो न्यूनतम बिंदु K है तो ए तो P से पहले गुजरता है। अर्थात एसी वक्र के न्यूनतम बिंदु से से पहले वह जो है एबीसी वक्र के न्यूनतम बिंदु से गुजरता है। अब इसका कारण क्या है? इसका कारण ये है कि एसी वक्र, ये जो एसी वक्र है, ठीक है, वह एबीसी वक्र तथा एएफसी वक्र दोनों का जोड़ होता है। किसका जोड़ होता है? औसत परिवर्तनशील लागत का और औसत स्थिर लागत दोनों का जोड़ क्या होता है? एसी होता है। और जब एबीसी वक्र जो है अपने न्यूनतम बिंदु पर होता है, ध्यान सुनिएगा, और जब एबीसी वक्र अपने न्यूनतम बिंदु अर्थात जब के पर होता है उस समय भी एएफसी वक्र नीचे गिर रहा होता है। ध्यान सुनिएगा, एसी वक्र जो है एएफसी और एवीसी दोनों का जोड़ होता है, और जब एबीसी वक्र अपने न्यूनतम बिंदु अर्थात जब के पर रहता है उस वक्त भी एएफसी नीचे गिर रहा होता है। अतः एसी वक्र का जो न्यूनतम बिंदु P है एबीसी वक्र की तुलना में बाद में आता है। अब आपको ये बात बहुत अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी। जो एसी वक्र होता है वह एबीसी और एएफसी दोनों वक्रों का जोड़ होता है। तो जब एबीसी वक्र अपने न्यूनतम बिंदु के पर होता है उस वक्त भी एएफसी गिर रही होती है, इसीलिए एसी वक्र का जो न्यूनतम बिंदु P है एबीसी वक्र के न्यूनतम बिंदु के से पहले आता है, सॉरी बाद में आता है। ये है ना, एबीसी वक्र का न्यूनतम बिंदु पहले आ रहा है और एसी वक्र का न्यूनतम बिंदु बाद में आ रहा है, इसलिए क्योंकि एसी जो होता है एएफसी और एबीसी का जोड़ होता है, और जब एबीसी अपने न्यूनतम बिंदु पर होता है उस वक्त भी एएफसी गिर रही होती है, इसलिए एसी वक्र का जो न्यूनतम बिंदु होता है वो बाद में आता है। यही कारण है कि के बिंदु बिंदु P के बाएं स्थित है। यही कारण है कि जो के बिंदु है वो बिंदु P के बाएं स्थित है। अब इन दोनों बिंदुओं के बाद, के के बाद और P के बाद एमसी वक्र तीव्रता से बढ़ता है। देखिए ना, वो इन दोनों के बाद वो तीव्रता से बढ़ता है, और यह एसी वक्र और एबीसी वक्र दोनों से ऊंचा होता है। ठीक है, इन बिंदुओं के बाद के और पी के बाद एमसी वक्र तेजी से बढ़ता है और एबीसी और एसी वक्र दोनों से क्या होता है, ऊंचा होता है। तो स्टूडेंट्स ये रहा औसत लागत एवं सीमांत लागत के बीच क्या संबंध होता है, सीमांत लागत और परिवर्तनशील लागत के बीच क्या संबंध होता है। दोनों फिगर को मैंने बहुत ही बहुत ही बारीकी से समझाने का प्रयास किया है और आशा करता हूं कि आपको समझ में आया होगा, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और यदि अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब से कर दीजिएगा। Thank you.